नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिसंबर 2022 के लिए जो स्टूडेंट ASSIGNMENT SUBMIT करना चाहते हैं, ASSIGNMENT बनाना चाहते हैं, तो वो क्या करें, कैसे करें, तो इसके ऊपर ये वीडियो होने वाली है। तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। तो एक एक करके इन सभी टॉपिक के ऊपर बात करते हैं और वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले है कि आपको ASSIGNMENT का जो क्वेश्चन पेपर है, ASSIGNMENT बनाना है तो ASSIGNMENT का क्वेश्चन पेपर आपके पास सबसे पहले होना चाहिए। वो कहाँ से डाउनलोड होगा? तो ASSIGNMENT का जो क्वेश्चन पेपर है उसको अपलोड कर दिया गया है ऑलरेडी IGNOU की वेबसाइट पर। IGNOU की जो वेबसाइट है उसके डाउनलोड सेक्शन में आप जाएंगे, तब ASSIGNMENT पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपको असाइनमेंट्स के क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे हर कोर्स के, चाहे वो M A, M com, M S C का हो, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन का कोर्स हो, मास्टर्स का कोर्स हो, या फिर अंडर ग्रेजुएशन का कोर्स हो, B A, B com, B S C का कोर्स हो, या सर्टिफिकेट का कोर्स हो, या फिर डिप्लोमा का कोर्स हो, कोई भी कोर्स हो उसका ASSIGNMENT का क्वेश्चन पेपर आपको वहाँ मिल जाएंगे। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर से आप सीधा वहाँ पर पहुँचकर अपने असाइनमेंट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आगे बात करते हैं कि आपको ASSIGNMENT के सॉल्यूशन कहाँ से मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, क्योंकि जो मेन पार्ट है वो यही है कि आपको ज़्यादातर आपका जो 90% टाइम है ASSIGNMENT का वो इसी में निकलता है कि आपको ASSIGNMENT के सॉल्यूशन, हर क्वेश्चन के आंसर ढूंढने होते हैं। तो 80 से 85% ASSIGNMENT का जो सॉल्यूशन होता है, यानी कि क्वेश्चंस के जो आंसर होते हैं, वो आपको IGNOU की बुक में मिल जाएंगे। आपको कहीं कोई मेहनत करने की जरूरत नहीं है। अगर आपने IGNOU की बुक पढ़ी है, आपने उस सब्जेक्ट की IGNOU की बुक को पढ़ा है, तो मान के चलिए आप 80 से 85% के क्वेश्चन जो हैं आपको यूं ही मिल जाएंगे, यानी कि आप ASSIGNMENT में पास हो गए अच्छे नंबरों से। ये बात तो गारंटी है अगर आपने IGNOU की बुक को पढ़ा है। उसके बाद जो बाकी आंसर नहीं मिलते वो जो होता है वो आप गूगल की हेल्प ले सकते हैं। ये दिक्कत IGNOU की में आपकी मैथ का, अगर आपके पास कोई कोर्स है, मैथमेटिक्स का कोर्स है, फिजिक्स का कोर्स है, केमिस्ट्री का कोर्स है, इस तरीके के कोर्स है जहाँ पर न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स की ज़रूरत होती है, तो वहाँ पर क्या होता है कि डिजिट्स कई बार मैच नहीं कर पाती और IGNOU में, IGNOU की बुक में डायरेक्टली उसका सीधा आंसर नहीं लिखा होता है। तो उसमें आप गूगल में हेल्प ले सकते हैं। गूगल में आपको उसके जैसा सिमिलर कुछ ना कुछ मिल जाएगा जिसकी हेल्प से आप उसको कर सकते हैं। अगर आप उसको पूरा सॉल्व नहीं भी कर पाए तो आधा भी सॉल्व करेंगे तो उसके बेसिस पर भी आपको ASSIGNMENT में मार्क्स मिल जाते हैं। स्टूडेंट जो होते हैं, टीचर ये देखता है कि स्टूडेंट ने कितनी मेहनत की है उस ASSIGNMENT को बनाने में, ठीक। तो कई बार इवन आपको अगर 10 नंबर का क्वेश्चन है, आपको 8 स्टेप ही आते हैं, आधा क्वेश्चन ही आता है, तो फिर भी आप आधा ही लिखिए, कोई बात नहीं, आपको आधे के लिए भी कुछ ना कुछ मार्क्स ज़रूर मिलते हैं। ठीक, उसके बाद एक चीज़ और इसमें बताना चाहूँगा कि आप इसको वर्ड टू वर्ड कॉपी मत कीजिए। 80 से 85 परसेंट जो असाइनमेंट के सॉल्यूशन होते हैं वो IGNOU की बुक में मिल जाते हैं, लेकिन फिर भी आप वर्ड टू वर्ड कॉपी मत कीजिए। खासकर उन स्टूडेंट को बता रहा हूँ मैं जो कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के होते हैं, हिस्ट्री के होते हैं, पूरा का पूरा आप पैराग्राफ कॉपी कर देते हैं, ऐसा मत कीजिए। अगर उसका आंसर आपको मिल भी गया है, IGNOU की बुक में ही मिल गया है, तो फिर भी आपको पूरा पैरा कॉपी करने की ज़रूरत नहीं है। उसको अपनी तरीके से लिखने की कोशिश करें कि अगर आपको तीस लाइनें उस आ, उस आंसर की लिखनी है तो आप बीस इक्कीस लाइनें जो है IGNOU की बुक से लिख दीजिए, लेकिन आठ नौ लाइनें अपने खुद से समझकर उसको अपने तरीके से लिखने की भी कोशिश कीजिए, ताकि ऐसा ना लगे बिल्कुल कॉपी पेस्ट हो गया IGNOU की बुक की तरफ से। क्योंकि अगर ऐसा होगा तो आपको उसमें उस क्वेश्चन जो होगा उसमें पूरे मार्क्स नहीं मिलेंगे। अगर दस नंबर का क्वेश्चन है तो आपको छः से सात नंबर ही उसमें मिलेंगे, क्योंकि वो टीचर जो होता है वो पहचान जाएगा कि आपने एज इट इज़ सिर्फ कॉपी कर दिया IGNOU की बुक से और अपनी तरफ से कोई मेहनत नहीं की। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद आपको SUBMIT कहाँ करना है, SUBMIT आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं और ऑफलाइन भी कर सकते हैं। ऑफलाइन आपको अपने स्टडी सेंटर में SUBMIT करना होता है, वर्किंग डेज जो भी आपके स्टडी सेंटर के होंगे उनमें आप जाकर आप अपने असाइनमेंट्स को ऑफलाइन SUBMIT कर सकते हैं। ऑनलाइन SUBMIT करने के लिए आपका जो रीजनल सेंटर होता है, आपको जानते होंगे कि आपका रीजनल सेंटर कौन सा है, तो आपका जो रीजनल सेंटर है वो गूगल फॉर्म, ईमेल आईडी, इसके जरिए जैसा भी आपको असाइनमेंट SUBMIT करने को कहता है उस तरीके से आप अपने असाइनमेंट्स को SUBMIT करेंगे। या तो गूगल फॉर्म आपकी आपके रीजनल सेंटर की तरफ से दे दिया जाता है या फिर ईमेल आईडी दे दी जाती है जिसके जरिए आपको अपने असाइनमेंट्स को SUBMIT करना होता है। उसके बाद लास्ट डेट क्या होगी सबमिशन की, assignment submission की, तो नॉर्मली जो स्टैंडर्ड है वो यह है तीस सितंबर, यानी कि तीस सितंबर अगर दिसंबर का एग्जाम आप SUBMIT, दिसंबर के एग्जाम के लिए अपने असाइनमेंट्स को SUBMIT कर रहे हैं तो तीस सितंबर जो होता है वो नॉर्मल डेट है जो कि जिस, जो कि लास्ट डेट मानी जाती है। लेकिन इसको आगे एक्सटेंड किया जाता है। आपने अगर पहले भी अपने असाइनमेंट को SUBMIT किया है तो आप जानते हैं कि जो लास्ट डेट होती है उसमें दो तीन बार कम से कम assignment submission की लास्ट डेट को एक्सटेंड किया जाता है। और आप मान के चलिए कि 30 नवंबर 2022 तक आपको मौका मिलेगा अपने असाइनमेंट्स को SUBMIT करने का। तो नॉर्मल डेट जो है वो 30 सितंबर है, लेकिन आपको 30 नवंबर तक का मौका मिल जाएगा assignment submission की लास्ट डेट यहाँ तक एक्सटेंड होने के चांसेस रहते हैं। उसके बाद बात करते हैं हम आगे, तो वो है कि आप प्रिपेयर किस तरीके से करें असाइनमेंट को। तो सबसे पहले तो जो भी सॉल्यूशन आपने ढूंढने हैं उनको पहले रफ कॉपी में, रफ बुक में लिखने की कोशिश करें कि इस तरीके से मैं अपने असाइनमेंट को लिखूंगा। सीधा अपने ए फोर साइज में रख लिए आंसर लिखने की बजाय आप पहले एक बार रफ में उनको लिख लीजिए, ताकि कहीं पर कुछ चेंज करना है, कुछ लाइन काटनी वगैरह है तो वो सारा का सारा आप इसको कर पाएँ। ए फोर साइज पेपर आप इस्तेमाल कर सकते हैं, उनमें आप अपने असाइनमेंट्स को लिख सकते हैं। आपको असाइनमेंट का फर्स्ट पेज भी बनाना होता है, इंट्रोडक्शन पेज होता है, उसके ऊपर मैं काफ़ी सारी वीडियो बना चुका हूँ किस तरीके से इंट्रोडक्शन पेज में क्या-क्या लिखना होता है। बेसिकली आपको सिंपल चीज़ें अपनी इंट्रोडक्शन देना होता है।
जिसमें आपका नाम सही होना चाहिए, आपका इनरोलमेंट नंबर होना चाहिए, आपका कौन सी कोर्स कोड है वो सही होना चाहिए, आपका प्रोग्राम कोड क्या है वो सही होना चाहिए, आपका स्टडी सेंटर कोड क्या है, आपका स्टडी सेंटर का एड्रेस क्या है, आपका मोबाइल नंबर क्या है, आपका ईमेल आईडी क्या है, आप किस डेट को आप SUBMIT कर रहे हैं, ये सब जानकारी जो है इसके ऊपर मैं सेपरेट वीडियो भी बना चुका हूँ, वो आपकी सही सही उसके अंदर होनी चाहिए। उसके बाद आपको करना क्या है, असाइनमेंट क्वेश्चन पेपर जो है उसको प्रिंट कीजिए और उसके बाद फिर उसको थ्रेड से टैग कर दीजिए। सबसे पहले क्या होगा, किस फॉर्मेट में आपको अपना असाइनमेंट को बनाना है, सबसे पहला पन्ना जो होगा वो क्वेश्चन पेपर का होगा, आपका असाइनमेंट के क्वेश्चन पेपर का। उसके बाद दूसरा पन्ना होगा आपका इंट्रोडक्शन के पेज का, और उसके बाद फिर वहाँ पर से आप अपने असाइनमेंट के आंसर्स को लिख दीजिए। अपने असाइनमेंट के जो आंसर्स की ए फोर साइज सीट है उसको लगा दीजिए। तो ये होगा फॉर्मेट आपका, जिसके जरिए आपको अपना असाइनमेंट जो है बनाना है और उसके बाद फिर इनको टैग कर देना है आपको, धागे की मदद से आप इसको टैग कर सकते हैं। तो अगर अपने असाइनमेंट को ऑनलाइन SUBMIT करवाना है तो उसमें फॉर्मेट यही रहेगा कि क्वेश्चन पेपर पहले, फिर इंट्रोडक्शन पेज और फिर असाइनमेंट के आंसर। बस आपको, आपको क्या करना है कि इसी फॉर्मेट में आपको इनको स्कैन करना है, एक पीडीएफ बनानी है इसकी, और उसके बाद फिर उसको गूगल फॉर्म के जरिए ईमेल आईडी जैसा भी आपका रीजनल सेंटर जिस भी तरीके से कहता है उस तरीके से आपको इसको SUBMIT कर देना है और आपका असाइनमेंट जो है वो SUBMIT हो जाएगा और आपका असाइनमेंट जो है थर्टी परसेंट मार्क्स का आपका कंप्लीट हो जाएगा। नॉर्मली ऐसा होता है कि असाइनमेंट में जब तक आपने बहुत बड़ी गलती नहीं की है, आपने कोई मान लीजिए प्रिंटेड असाइनमेंट ही SUBMIT कर दिया, वाली है कि आपको प्रिंटेड असाइनमेंट कभी भी SUBMIT नहीं करना। अगर आप प्रिंटेड असाइनमेंट SUBMIT करेंगे तो आपका जो असाइनमेंट है उसको कैंसिल कर दिया जाएगा, चेक नहीं किया जाएगा। अगर इतनी बड़ी कोई गलती नहीं करते हैं तो नॉर्मली हर स्टूडेंट जो होता है असाइनमेंट पे पास हो जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए।